मौजूद है Patna College में और यहाँ पर चार हॉस्टलों को सीज कर दिया गया था। ये जो मामला सामने आया था बमबाजी का, जिस तरह से मेंटो और जैक्सन मिलके बमबाजी किए थे इकबाल पे और नदवी पे, उसके बाद ये कार्रवाई की गई और चारों हॉस्टल्स को बंद कर दिया गया, यानी सील कर दिया गया। अब कोई भी स्टूडेंट्स यहाँ पे नहीं रहते हैं और हर एक हॉस्टल के बाहर गार्ड को रख दिया गया है कि ताकि कोई भी स्टूडेंट्स अंदर ना आए। चलिए हम गार्ड से जुड़ते हैं और हम जानते हैं कि क्या कुछ इनका कहना है कि जिस तरह से स्टूडेंट्स यहाँ पे आते थे, क्या अब आते हैं और नहीं आते हैं। कब से आप यहाँ पे हैं?
हम तो बारह साल से हैं।
यहाँ पे जब से हॉस्टल बंद हुआ
हम छः बजे से ड्यूटी है दो बजे तक।
दो, उसके बाद फिर दूसरे आते हैं।
दूसरे आते हैं।
अच्छा, कोई स्टूडेंट्स आने का कोशिश किया अंदर जब से सील हुआ है?
नहीं। नहीं।
क्या आपको मामला पता था क्यों सील हुआ है?
वही मारपीट जो हुआ उसी में बंद हो गया।
तो अब स्टूडेंट्स नहीं आते हैं, जो रहते थे उनका कुछ रिएक्शन?
ना। कोई रिएक्शन नहीं।
ज़बरदस्ती आने के लिए?
कुछ नहीं।
सब आराम से रह रहे हैं, कोई अंदर नहीं आया अभी तक?
हम्म, नहीं।
अच्छा, वो जिस दिन ये घटना हुई थी क्या आप थे?
हाँ।
तो क्या देखे थे आप?
<clears throat> हम देखा कि उधर से इधर से आदमी निकला, करीब एक गहेड़ पचास साठ लड़कन थे और बम जो चलाइन <clears throat> मेरे हॉस्टल के लड़कन लोग सोए हुए थे, हमने जल्दी से नहीं गेट लॉक कर दिया।
हम्म। उसके बाद किस कोई जख्मी हुए थे?
नहीं, कोई जख्मी नहीं।
अच्छा, इस तरह का जो घटना हुआ इससे पहले भी हुई थी? क्योंकि आप बोल रहे हैं आप बारह साल से हैं, तो इससे पहले भी ऐसी कोई घटना हुई थी?
हाँ। ऐसे तो यहाँ बराबर मारपीट चलता है।
तो क्या प्रशासन कुछ नहीं करती है?
यही सब तो हम नहीं देखने जाते हैं कि प्रशासन करती है कि नहीं।
तो इससे पहले वाले घटना जब हुई थी तब थे आप?
हाँ, सब में रहते हैं।
सब में थे? सब में इस तरह से ही सील किया गया?
हाँ, जब मारपीट होता है बंद हो जाता है और क्या, कुछ नहीं।
फिर कुछ दिन बाद खुल जाता है, फिर लोग आके फिर वही चीज़ करते हैं।
खुल जाता है। हाँ।
तो आपके समझ से क्या करना चाहिए जिसकी वजह से ये सब चीज़ें जो होती है बंद हो जाए?
ये सब यहाँ के सरकार को चाहिए कि रोक लगा देना चाहिए और क्या।
रोक तो लगाते हैं, सील तो कर ही देते हैं,
सील कर देते हैं तो यहाँ पहरा दे दें।
पहरा दे दे हर टाइम।
हाँ।
तो यहाँ अंदर तो है ही पुलिस,
पुलिस रहती है तो उधर रहती है अपना बैठे हुई, इधर मार होता रहता है, देखता रहता है सामने से।
थोड़ा सा और सतर्कता रखनी चाहिए।
तो और क्या।
बिल्कुल, तो देखिए जिस तरह से हॉस्टल्स सारे बंद कर दिए गए हैं, कोई भी स्टूडेंट्स अभी आने की कोशिश नहीं कर रहे हैं और गार्ड्स को रख दिया गया है ताकि कोई भी परेशानी हो तो डायरेक्ट वो कांटेक्ट कर लेंगे और नहीं आने के लिए मिलेगा। जिस तरह से कुछ दिन बीते दिनों जिस तरह से बमबाजी की गई थी, गोलियां चलाई गई थी, कोई क्षतिग्रस्त नहीं हुआ था, लेकिन जिस तरह से हॉस्टल में क्षतिग्रस्त हुआ था, कांच फोड़ दिए गए थे, पिस्टल चलाया गया था, खोखा बरामद किया गया था, इसको मद्देनज़र रखते हुए हॉस्टल्स को सीज कर देने के मिला। जो स्टूडेंट्स जो गुनहगार थे उनको तो सज़ा मिला ही, हॉस्टल बंद हो गया, लेकिन जो स्टूडेंट्स गुनहगार नहीं थे उन्हें भी ये सज़ा मिल रहा है। patna university लोग यहाँ पे आते हैं, जो भी स्टूडेंट बहुत सारे सपने संजोग के आते हैं कि यहाँ पे आके कुछ बड़ा हासिल करेंगे या फिर कुछ बना, बड़ा बनेंगे, लेकिन इस तरह का अगर वारदात बार बार सामने आता है तो जो स्टूडेंट्स जो अति पिछड़ा हैं, जिनके पास पैसे नहीं हो, बहुत मेहनत करके स्कॉलरशिप लेके यहाँ पे आते हैं और अगर पैसे कम हैं फिर दूसरे जगह कहाँ रहेंगे, अगर हॉस्टल्स बंद रहेंगे तो उनका क्या होगा, उनका भविष्य कहीं ना कहीं तो ख़राब हो जाएगा। तो ये सब जो चीज़ें होते आ रही है, हॉस्टल्स में बम फेंकना या फिर लड़ाई झगड़ा, उसको कुछ ना कुछ जो प्रशासन है उनको देखना चाहिए और यूनिवर्सिटी का भी ये जिम्मा बनता है कि ये सब चीज़ों पर ध्यान बने रहे। kashish news के साथ मैं काजल सर्वेश।